ऑफ बता देता हूं कि कट ऑफ उन्होंने टेक्स्ट बुक का, क्योंकि आप लोगों ने टेक्स्ट बुक के जो मॉक टेस्ट भी दिए होंगे, आप लोग टेक्स्ट बुक के किसी भी मॉक टेस्ट को देते होंगे, फिर जब आप लोग एक्चुअल में एग्जाम में जाते होंगे लेवल आपको उतना ही मिलता होगा, मिलता होगा या फिर नहीं मिलता है, आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि जी सर टेक्स्ट बुक का सेम आप लोग को मॉक टेस्ट में जैसे कि जो लेवल रहता है वही एग्जाम हॉल पे मिलता है या फिर नहीं मिलता है। यूपीएसआई में भी आप लोगों ने टेक्स्ट बुक का यूज़ किया होगा, जो टेक्स्ट बुक के एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे होगा उन्होंने कट ऑफ बताई थी। कट ऑफ यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जनरल वालों की। यहाँ पे मैं हाईलाइट कर लेता हूँ तो ज़्यादा आपको क्लियर समझ में आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल कैंडिडेट्स की, तो जनरल कैंडिडेट्स ने इन्होंने अब बताया हुआ है कट ऑफ, उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो उन्होंने बताया मेल कैंडिडेट्स में 110 से 120 के बीच में अगर आप लोग यूआर कैंडिडेट्स हैं, यानी कि कुल कहने की सीधी सीधी बात कर लें तो 112 से 117 के बीच में भी अगर आप लोग के नंबर बन रहे हैं तो बिल्कुल आप लोग रनिंग चालू रखिए, आप लोग को डीवी पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। बात कर लेते हैं फीमेल जनरल की, तो फीमेल जनरल कितने में सेफ है, तो 96 से 100 ले, 96 से 100 यानी कि अगर आपके 96 से 100 के बीच में बनना है तो आप लोग डेफिनेटली, आप लोग जनरल फीमेल है तो आप लोग को UPSI के लिए DV PST के लिए बुलाया जाएगा। अदर स्टेट्स वाले भी उनकी भी सेम इतनी ही कट ऑफ जाने वाली, क्योंकि वो लोग जनरल में काउंट होंगे। बात कर लेते हैं ओबीसी वाले भाइयों की और फीमेल्स की, तो कोई ओबीसी अगर मेल कैंडिडेट्स है तो एक सौ, एक सौ तीन से 106 के बीच में अगर आपके नंबर बन रहे हैं, अगर ओबीसी कैंडिडेट्स है तो आप लोग को डेफिनेटली ओबीसी कैंडिडेट्स में आप लोग को डीवी पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। फीमेल्स की बात कर लें, फीमेल्स में 90 से 96 के बीच में अगर कोई ओबीसी फीमेल है तो डेफिनेटली उसे भी डीवी पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस की। ईडब्ल्यूएस की ओबीसी से हल्की सी एक या दो नंबर का डिफरेंस रहने वाला है, क्योंकि डिफरेंस इसलिए रहने वाला है क्योंकि ओबीसी के सर्टिफिकेट ज़्यादा बने हुए हैं यूपी में, ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट ओबीसी के कंपैरिजन में कम बने हुए हैं। बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट्स की कट ऑफ की। अगर मेल कैंडिडेट्स है तो 102 से 105 के बीच में अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो डेफिनेटली ईडब्ल्यूएस के लिए आप अगर मेल कैंडिडेट्स हैं तो आपको बुला लिया जाएगा। फीमेल कैंडिडेट्स की बात कर लें तो 90 से 97 के बीच में अगर कोई फीमेल है ईडब्ल्यूएस की तो उसको डेफिनेटली बुला लिया जाएगा डीवीपीएसटी के लिए। बात कर लेते हैं अब एससी एसटी वाले भाइयों की और फीमेल्स की, तो अगर एससी एसटी कोई फीमेल है मेल कैंडिडेट्स है तो 85 से 90 के बीच में होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं एससी एसटी की फीमेल्स की, तो फीमेल्स की पासिंग मार्क आपकी जितनी मांगी गई थी यानी कि 80 क्वेश्चन के आसपास भी, 80 से 82 से 83 क्वेश्चन के बीच में भी अगर आप लोग कोई एससी एसटी फीमेल है तो डेफिनेटली आपको बुला लिया जाएगा। बात कर लेते हैं फ्रीडम फाइटर वाले भाइयों की। फ्रीडम फाइटर वाले भाइयों की कितनी कट ऑफ जा सकती है, तो उनके भी 80 से 83 के बीच में मान लीजिए अगर आप लोग के क्वेश्चन ठीक है तो आप लोग को डेफिनेटली बुला लिया जाएगा। बात कर लेते हैं 2015-16 की फाइनल कट ऑफ कितनी गई थी, ये भी टेक्स्ट बुक वालों ने बताई थी। ये फाइनल कट ऑफ है, ना कि कोई फिजिकल की कट ऑफ है, क्योंकि आपको पता ही होगा DV PST में जब कट ऑफ रिलीज की जाती है तो सिर्फ इतना ही लिखा लिख के आता है कि आपको DV PST के लिए बुलाया गया है या फिर नहीं बुलाया गया है। कांस्टेबल में आपको कट ऑफ शो हो जाती है, लेकिन एसआई में कट ऑफ शो नहीं होती है। आपको फाइनल कट ऑफ में ही फाइनल कट ऑफ पता चलती कितनी गई थी। तो लास्ट ईयर की 2015-16 की जो भर्ती आई थी उसकी फाइनल कट ऑफ जनरल की 232 नंबर पे सिलेक्शन हो गया था फाइनल। ओबीसी वालों के 321 में विथ नॉर्मलाइजेशन के साथ ये बता रहा हूँ, जब आप लोग का नॉर्मलाइजेशन रनिंग रनिंग होने के बाद इतनी कट ऑफ गई थी फाइनल कट ऑफ। दो सौ तिरासी के बाद एससी कैंडिडेट्स का हो गया था, एसटी का 235 में ही हो गया था, एक्स सर्विस मैन भाइयों का 271 पे, और फीमेल्स की दो सौ उनतालीस नंबर पे भी अगर कोई फीमेल थी, जनरल हो, ओबीसी हो, एससी एसटी हो, किसी भी कैटेगरी की थी, तो दो सौ उनतालीस नंबर पे भी फीमेल्स का हो गया था। एक स्टूडेंट ने कट ऑफ ये भी बताई हुई है, आप देख सकते हैं UPSI Cut Off 2022 की बताई हुई, जनरल से 108 से 110 जैसे ठीक बताइए भाई ने, 105 से 106 के बीच में ईडब्ल्यूएस, ओबीसी 100 से 102 ठीक बताया भाई ने, एससी 97 से 100, एसटी की 94 से 96 के बीच में, और ऑल फीमेल 85 से 96 के बीच में सेव है। बट लेकिन भाई ने एक गलत बताया हुआ है ये कि ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का कंपैरिजन ईडब्ल्यूएस ज़्यादा बड़ा है भाई ने बता दिए, लेकिन अपोजिट हो सकता है कि जो ईडब्ल्यूएस की है वो ओबीसी की हो जाए और ईडब्ल्यूएस वालों की भाई की ओबीसी कट ऑफ जा सकती है, क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया था ईडब्ल्यूएस के जो सर्टिफिकेट है कम है ओबीसी के कंपैरिजन में। ओबीसी के सर्टिफिकेट आधे ज़्यादा जाती है, आप देखेंगे एक में से अगर 10 बच्चे भी हैं उसमें से अगर आप पूछेंगे ओबीसी कितने हैं तो 7 बच्चे आपको ओबीसी ही निकलेंगे, इसमें कि 2 बच्चे जनरल निकलेंगे, एक बच्चा एससी एसटी होगा। 10 में से 7 बच्चे आपको ओबीसी कैटेगरी के ही मिलेंगे। इसलिए ईडब्ल्यूएस की कट कट ऑफ जो है ओबीसी से थोड़ी सी एक या दो नंबर का डिफरेंस जाने वाला है। आपके कितने नंबर बन रहे हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि सर मेरे इतने नंबर बन रहे हैं और मैं इस शिफ्ट से बिलोंग करता हूं और मेरे इतने नंबर थे, तो मैं आपको डायरेक्टली बता दूंगा, क्लियरली बता दूंगा आप लोग का DV PST के बुलाया जाएगा या फिर नहीं बुलाया जाएगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, मेल एंड फीमेल बहुत बताइएगा कि आपके कितने नंबर थे, कौन सी शिफ्ट थी और किस डे आपका एग्जाम कराया गया था। अगर आपके कोई भी डाउट हो कट ऑफ को लेके या फिर रिजल्ट को लेके, रिजल्ट।